नमस्कार गोरकपूर न्यूज में आपका स्वागत है मैं हुआ सुने पांडे हमेशा की तरह ख़बरों के विस्तार में जाने से पहले चल्दी जल्दी नजर डालेते हैं आज के प्रमुख हैडलाइन्स पर जीडिय द्वारा कराय जा रहा है विकास कारियों की मंडला युक्त अनील कुमार ने की समीच्छा कारियों में तेजी लाने के दिये निर्देश सरकार की महत्वकांची योजना दस्तक लगाएगी जेई और एईस पर लगा जिलादिकारी ने कहा योजना का शुभारम करने आ सकते हैं मुक्यमंत्री थाना परिसर में पूलिस द्वारा पकड़े गए वाहनों के जमावडे का होगा निस्तारण सस्पी शलम माथूर ने सभी थाना ध्यक्षों को दिये निर्देश दिन यलिपाद्य गोरपुर विश्विद्याले के अंग्रेजी विभाग द्वारा दो दियोसी राष्टी संगोस्थी का हुआ उदगाटन मंडला युक्त अनील कुमार की अध्यक्षता में संपन हुई गीडा की बैठक दिये आवश्यक दिशार निर्देश दस सूत्री मांगों को लेकर डिप्लोमा फॉर्मसिस्ट एस्चोसियेशन के सदस्यों ने सियमो कार्याले के बाहर दिया धरना नगर्निगम के सभागार में दस्तक योजना के अंतरगत आयोजित हुई कारेशाला साब सफाई पर दिया गया जोर क्विक रिस्पॉंस टीम को बनाय जाएगा प्रभावी एसेस्पी शलम माथूर ने दी जानकारी गोरकुर न्यूज की विसेश कवरे दिग विजयनाथ पीजी कॉलेज के मनो विज्ञान विभाग द्वारा एडवांस इन हेल्थ एंड वेल बिइंग रिसोर्स विशेख दो दिवसी राश्टी संगोस्टी का हुआ समापन पांच सूत्री मांगों को लेकर पुर्वांचल बैंग के करमचारियों और अधिकारियों ने किया एक दिवशी कारे बहिसकार गोरकुर विश्विद्याले के वाड़ीच संकाय द्वारा दो दिवसी राश्टी संगोस्ठी का हुआ शुभारम उत्तर प्रदेश की बोर्ड परिच्छा की लगभग 90 हजार उत्तर पुस्तिकाओं के मुल्यांकन का कार्ज नहरू इंटर कॉलेज में हुआ पूरा नहीं माने नीजी करण के विरोध में प्रदर्शन कर रहे है विद्दुत कर्मी कहा ये जनता की लडाई है प्रदर्शन के छटवे दिन उत्रे सड़क पर राज आमंतरर महिला हौकी प्रतियोगिता के समी फाइनल में लखनव हास्टल ने यूको बैंक सहारनपुर को पांच एक से और सीमा सुरच्छा बल ने स्पोर्ट्स कॉलेज को एक सून से हरा कर फाइनल में पहुची और ट्राइंगल सिरीज टी ट्वंटी क्रिकेट के पहले मैच में नैपाल एने नासा केस टैलेंट को 26 रनों से हराया अब ख़वरें विस्तार से गुरपुर विकास प्राधिकरण के द्वारा किये जा रहे विकास कारियों की समीक्षा बैठक जीडिये के अध्यक्ष और मंडला आयुक्त अनिल कुमार की अध्यक्षता में आयुक्त सभागार में संपन होई बैठक में GDA के द्वारा संचालित कार योजना की प्रगती की समीच्छा की गई बैठक में जिला अधिकारी के विजेंद पांडियन GDA के उपाध्यक्ष वैभर शिर्वास्तो सचिव राम सिंग गौतम नगरायुक्त प्रेम्प्रकास सिंग सहित सम्मंदित विवागों के अधिकारी मौजूद रहे मौजच्छा की अधिकारी के विजेंद गांडियन नगराया सिंग एधिकारे में जॉच्छा के शोच्छा को अधिकारी मौज़क्ष अधिकारी क्या गई तो आप मोघ अजय भांग में तात उपका है, व्हायश को है शोज से राइए, उसी की वीर से वो जारही है, भा अवस्ता जरुरत नहीं है, जरुद नहीं है सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं पुर्वांचल में महमारी बन चुके A.E.S. और J.E. पर प्रभावी लगाम लगाने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा चलाए जाने वाले दस्तक योजना के अंतरगत प्रतियक गाउं में अभियान चलाए जाएगा जिसमें स्वास्त विभाग के साथ संबंदित विभागों के अधिकारी जन प्रतिनीधी सहित आम नागरीक भी अपनी अहम भूमिका का निर्वहन करेंगे दस्तक योजना के संबंद में गोरकपूर न्यूस से बात करते हुए जिलादिकारी के विजयन पांडे ने बताया कि योजना का शुभारम करने के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री की आने की भी संभावना है जिलादिकारी इस विशे में बताते हुए कहे होता है जो मक्सर या स्कूर की द्वारा प्रदे है या यू कहले की गंदगी इंसिपलाइटीज की सबसेद बढ़िवजा है दिलाव में जाते ही यह हमारी सोचने समझने देखने और सुनने की शम्ता को प्रभावविश करता है इनसे किलाइटीज की शिकार जादा कर एक से चौदा सार्थी बच्चे और पैसित वर्ष से इंपर की लोग होते हैं यह देखे दो तारिक से लेके सोला तारिक तक दस तक पकवाड़ा मनाया जा रहा है उसी के अंदर हर गर जा करके एक तरफ दस तक मतलब कड़कडा करना है एनम आशा उसी के लावा जो ग्रामस्तर सारे करम चले एक तरफ से अभियान तोर से चलाएंगे कास्त वर्पे इसको तो स्वास्त विबाग का जो भूमी का कराना था ठीका करन लगाना है, फागिंग कराना है वहाँ जो बीमारी के बारे में जंकरी देना है और वहाँ का जो दवाई जो करना है वो सारे जंकरी वहां गरगर जा करके देंगी उसी के अलावा जहां सारे विवाग जो गाउन लोल में काम करने वाले चपरासी, चोकेदार, रोजगर सेवक, प्रदान, राशन डीलर, सब लोग का हम लोग एक तरफ से ट्रेनिंग अभी इस समय में करा रहे है, उनीस ब्लाक में यहां ट्रेनिंग इस समय में चल रहा है, ए यही है, इसका किलाफ लटने के लिए हम लोग के पास एकी तरीका है, गाउं का साफ सुत्री रख लें, और मचड से दूर रखें, और किसी का बुखार हो जाएगा, अच्छानक उसको तुरंत इलाज करा के सही करा है, उसको हम लोग प्रचाबिसर करा रहे है, मानिय मुक् जिले के जा रहे हैं, ये एक भी बच्चे हैं, ये ही से मरना ने चाहिए, सिजल को इसके अलावा, SSP ने बताया कि थाना अस्तर पर चौकिदारों की मीटिंग की जाएगी, थाना से संबंधिर चौकिदारों की जिम्मेदारी बढ़ गई है, उन्होंने बताया कि एक अभियान चलाकर 46 वांशित अवरादियों को हिरासत में भी लिया गया है, गुरपुन्य पूरे जो भी थाने के उपर माल है, अलग-अलग किस्मी के हैं, चाहिए माल मुकर्मासियों, माल लावारिस है, लादावाय है, कई वाध्यामा तलाशी के भी होते हैं, इनका एक ब्रहद अभियान एक महिने का जंपर में चलाया गया है, शहर और देहा दोनों जोगे, और इस अंदर में जो भी मानने न्याले के, और जो भी परिपत्र पूर में आए हैं, उनको पुना ठानी पर भीजा लिए हैं, और उसके अंदर विस्तार पूर प्रक्रिया लखे गई हैं, बताई गई हैं कि किस तरह से मालो का निस्तारंग करना है, और इसमें अधर एक चीछ और रखे गई है, जो बैस तीम ठाने के जो करमचारी होंगे चो कि इसका क्रियान मन करेंगे बेस तरीके से और जो भी आप देख शोगा, जिसके यहां से सबसे अधिक म प्रश्कृपी किया जाएगा। जब तक चलेगा सरे यह चालू हुगी है और अगले महिने के अंत में इसकी समिक्षा की जाएगी। और उसमें यह भी बताया गया कि सियों इसको डेली रूप से देखींगे और एडिशनल एसपी के लेविल के उपर इसको बीतली समिक्षा की जाएगी। मेरे द्वारा यह अभियान आज से चालू किया गया है और अगले महिने के अपरिल के अंत में हम लोग इसकी पूरी समझा गया। उसको चालू कड़ने का प्रयास किया है। इसी परिपेख्षु में कल बहता किये गया थी। और चौपिगान को एक तो उनको मोटिवेट करना उनके कारी के लिए उनके द्वारा कोई लापरत सुचना हो। अगर थाने पे उनके एरिया में कोई विवात हो या कोई ऐसी चीज हो जो कि पुलिस की जानकारी में लाना ज़रूरी नहीं हो। इस पूरी प्रोसेस के तहप यह हम लोग करेंगे और इसके कल एक पर्टिकुलर थाना शेतर के अंदर शराब की बरामदगी हुई थी एक सुचना के अपर तो इसी मीटिंग्स को इसी जो संबाद है इसको हम लोग आगे क्यारी निरंतर रूप से रखेंगे। इस बांचित अप्रादियों के गिरफतारी निया है। संबाद भौन में किया गया। काईकरम के मुख अतिथी कल्यानी विश्विद्याले के अंग्रेजी विभाग के प्रोफेसर निलादरी चटरजी रहे। प्रोफेसर चटरजी ने कहा कि री राइटिंग अत्वा पुनर लेखन का उद्देश वास्तों में सामाजिक सन्रचना तथा हैंजरी मनी से प्रस्ण करता है। लेकिन इसके पीछे नहित मन्तव न करात्मक न होकर पूर्नेता सकरात्मक है। पुनर लेखन मुख्धारा लेखन के हासी के पात्रों के केंद्रों में ले जाने के प्रयास के तौर पर देखा जा रहा है। अधिस्ठाता कला संकाय प्रोफेसर असोग सिर्वास्तों ने अपने अध्यक्षी उद्वोधन में पुनरलेखन इतिहास मिथक और साहित्ति के विष्णय में अंतर संबंधों को स्पस्ट किया विभागा देक्ष तथा संगोस्ठी के आयोजग प्रोफेसर हुमा सब्जपोष ने अतितियों का स्वागत तथा विषय परिवर्तन किया दूसरे सत्र में संगोस्ठी के विषय पर एक परिचर्चा का आयोजन किया गया विभिन प्रांतों से आय लगभग तीन दर्जन प्रतिभागियों ने अपने शोध पत्रों का वाचन भी किया संगोस्ठी के दौरान इस औसर पर लखनो विष्विद्याले के अंग्रेजी विभाग के पूर विभागा देक्ष प्रोफेसर S.Z.H. आबिद प्रोफेसर अनिल कुमार राय इतिहास विभाग के पूर विभागा अध्यक्ष प्रोफेसर हीमांसू चतुरवेदी अंग्रेजी विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर हुमा शब्डपोस और प्रोफेसर आलोक सहित कई अन गणमान सिख्छक मौजूद रहे अनिल कमार्योड झुक्ष एक जाम झालोक से इतितीपएरपन तेढ आलोक हांने लिग्साटब विफासर में ग्किल्पोसेंगूने इतिद? So, in the film, Eric 22nd does not die. He doesn't die. Now, a lot of people are going to say, oh, how could Derek Jarman do this? You know, this is hysterical, it's unacceptable. Christopher Marlowe has been displayed. Why did he have to change the ending? No, but what we have to understand is that Marlowe is doing this because, of course, that is what history was. But what Derek Jarman is doing is he's also trying to point out the ways in which some narratives perhaps need to be written in order to complicate the history of the country. Evidence is not always available. But surely there is that area, that gray area, which is not that 100% history nor 100% fiction. It is that sort of gray area where what we get to ask this wonderful question, what if? What if? What if this had happened? What if that had happened? And I think it is this desire to ask what if, which I think is a very productive question. It's a very productive question. It's a question, again, that is informed with love. And it is a question that is also marked by a sense of the loyal opposition. I am trying to reimagine the history of my country. I am trying to reimagine the history of my people. I am trying to reimagine the history of my culture. And what I am basically trying to understand is what if this had happened and not that? Is it so difficult to imagine? Is it so difficult to imagine that on that morning of 28th January 1948, when Gandhiji is walking towards a square meeting and we got Nataram both say right there, could it be possible, could it be possible that Nataram takes out his revolver, shoots at Gandhiji, but he misses the target? So, what do you see? Our seminar is about Dodev Singh. It is about rewriting literature and history and mythology. Rewriting means that the ancient classics are, such as Shakespeare, Dickens, Jane Austen, which everyone has heard and studied in school, in college, in the university level, and in the books, which are written in Britain or other Western countries, and is written in India, and other colonized countries, which have been written in the past, which have been written in the past, and are also written in the past, and the past, which have been written in the past, एक English gentleman का गया चारेक्टर होता है, और इन देशों के इनको नेटिवज गोते हैं, इनका गया चारेक्टर है, इसमें बहुत अंगर है, लेटिवज जो रहे होता है, इसके अंदर करेज नहीं है, उसके बिलीफ सही नहीं है, या इस तरह के चीज़े जो wild नहीं, अंसिविलाइ और इंग्येश पीपे जो हमें, उनको उनको सिविलाइज करती हैं, उनको शिक्षित करती हैं, इस तरह की चीज़ी है, जो इस तरह के कंसेप्स थे, उसको आजादी मिलने के बाद, मिदल ओफ टुंटिएफ सेजरी के बाद, दोबारा से लिट्रेचर में कोशिश करी है, कि जो पिक्चर आ रही है इन लोगों की, उसको सही किया ज़रे, कि हमारा ऐसा चरुत रही है, जैसा उसमें दिखाया ज़रा है, तो इसलिए हम जो मशूर, हम लोग या किसी भी जगा अफरीका में देखी हैं, और उसको इसको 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 देखी हैं, तो जो कारेक्टर्स वि पारा से उनका सामने दिया रहा है, कि इनका भी करेक्टर जो इस तरह से दिखाया गया है, वो वैसा नहीं है, या उसमें जो धारणा बनी हुई हो धारा है, सही नहीं है, ये बाते हम लोग उसके मादियन से नहीं कह रहे हैं, आत्मद्जिय की, पॉलिटिकल डिस्कोस या पॉलिटिकल चर्चाओं में नहीं कह रहे हैं, बलकि ये चीजे लिखी जा रही है, एक नॉबल के जवाब में दूसना नहीं हो, तरह दूसरे आपनी से, दूसरे परस्पेक्टिव से, ये एक री राइटिंग है, और ये इसी तरह की री राइटिंग, फेमिनिस्ट मिंज पुरपुर ओद्योगिक प्राधिकरण, गीडा के कारियों की समीच्छा बैठक मंडल आयुक्त अनिल कुमार की अध्यक्चता में आयुक्त सभागार में संपन होई, बैठक में गीडा में स्थापित ओद्योगिक संस्थानों की समस्याओं को दूर करने, गीडा छेतर के में से निकलने वाले कच्रे की ट्रीटमेंट प्रांट लगा कर साफ करने सहित अन बिंदुओं पर क्रमवार समीख्छा की गई बैठक में गीडिया की मुख्य कारिपालक अधिकारी हर्ष्टा माथूर सहित संबंधित अधिकारी मौजूद रहे इस दिक्कत आई थी उसमें डियम सब में भी ये गुजरा से एक प्राइबट पार्टी को गुलाया था और बुरपुर में दुपीन के उनकत वे रिसार्स किया था कि आए ते मिलें थे और उसे आपने फिलता राशर कि अगर उन्हों के बड़े प्राजिक्स किये हुए तो उन्होंने छोटे ही केमें प्राइब लगाना चाहिए तो उसका यह कहना था कि आलग अलग रोज में हम छोटे-छोटे सीखिए अपने लगाएं तो कोका को जो में तक यही का शांगी जोटी आपने एपको ठीक्स कर अना का मJack उसका हो तो चीप सब्सक्राइब लगी है दस मही को और उसे बदाना पड़ेगा और अभी करहारी मुद्र सक्रीज आपको रहा है था तीन चार प्रेवर को मन्यें चीफ सक्रीज साहब का पानों दिगार आए हुए है आमीन दी के पड़र पर ये पस्वर आपिदे समागा डिप्लोमा फॉर्मसिस्टों ने बकाया वेतन भुकतान किये जाने सहितकुल दस सूत्री मांगों को लेकर सोमवार को जिला स्पताल के सीमो कार्याले के बाहर धरना दिया इस दोरान उन्होंने अपनी मांगों को लेकर नारे बाजियां भी की फार्मसिस्टों का कहना है कि कई माह से वेतन ना मिलने के कारण उनकी आर्थी किस्थिती काफी दैनी हो गई है जिससे उन्हें विभिन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है उन्होंने बताया कि इसके अतरिक्त भी उनके कई अन्य मांग लंबित हैं जिन्हें पहले समय से पूरा नहीं किया जा रहा है धरने में डिप्लोमा फार्मसिस्ट एसोसियेशन के मंत्री डॉक्टर डीके सिंग डॉक्टर बीडी चौधरी ब्रिजेस गुपता ज्यान भारती सहित एसोसियेशन के कई पदाधिकारी और सदस से मौजूद रहे गुरपुनियू से बात करते हुए डॉक्टर डीके सिंग ने कहा अब लोग दस उत्री मांगों को इनको दिये थे तेरह तारीट कोई है कि आप इसको समाधान करके हम लोगों को सुचित करिए उसमें सबसे प्रमुक्त मांग है इनके दौरा इनके कार्याले दौरा महा निदे साले को भ्रामक सुचनाए बेजी जा रही है जिसके चलते हमारे दो सात्यों का समायोजन यहा से आजमगड हो गया है जब कि वो रेगुलर पद पर नुक्त है और 6 महीने पहले ही उनकी नुक्ती ही है उनका वेतन भी मिल ला है लेकिन उन्हें सुचना भेजा है कि यह सर्प्रस हैं इसके कारण जो है उनकी अस्तनांतर होगे है दूसरा हमारा मुद्दा है कि नजबंदी के लिए 50 रुपे ने स्टेक्टिस को मिलता है पर के और यहने सेशिया देने का काम हमारा फार्मसीश साथी करता है लेकिन पैसे का भुपतान उसको न करके यह लोग अपने जेब में इदर उदर बंदर बाट करते हैं हमारी मांग है कि अगर काम हम कर रहे हैं तो उसका भुपतान जो निर्दारित है वो हमको दिया लिए इसके अत्रिक आप तो पता होगा हमारे जनपद में दो पुराने चिगी साले थे मेडिकल केर सेंटर यूग और इस्कूल डिस्पेंसरी जापरा भजार में था वहां लोगों को दोवाय मिलती थी शुदाय मिलती थी उसको साज इसके तावते बंद कर दिया गया और हमने इंसे निवेदन किया कि आप इसको उपर लिखिये और उसको किसी अरने जवाइए उसको शुरू करिए लेगिने नहीं करता है कितनी सुत्री मांग है कब तक आप लोग बैठा रहे है उसके बाद भी अगर इन नहीं करेंगे तो हम इसांदोलन को और आगे बढाएंगे उसके बाद हमारे साथ जिला-स्पताल, जिला-मेला-स्पताल, मेटकल कालिज के साथ ही बहेंगे और इस्ति हम लोगों की हुई, तो हम लोगों हर्ताल को भी जा सकते हैं, अन्य करमचारी संगठनों का भी हमको सरयोगी ना है, ओ लोग भी हमारे अंगों को बना है। एवं सफाई निरिक्षकों को निर्देशित किया है कि आप सभी वार्डों में गठित स्वक्षता वातावरर टोस्ताहन समीती के माध्यम से जेई के बचाओ के बारे में कारिशाला आहुद करें, सभी को इसके बचाओ के बारे में बताएं, साथ ही जेई पूर्व इन बस्तियों की सफाई किये जाने पर विशेश बल देते हुए सफाई अभियान चलाएं। कारिशाला में महापौर सीता राम जैसवाल, मुख्य स्वास्त अधिकारी डॉक्टर मुकेस कुमार सहित अनधिकारी भी मुझूद रहें। मुख्यान चलाएं। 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 फिर से अप्री सिर्टमेंट दुमानें और नालोट होते ही भी आपके समय करें। इसे परभावी परिवार इतने हैं जो परचे आती में पुरिज़ात में आते हैं। ऐसे परिवारों को प्रोप चीजित करना। वहां वहां तो सिर्टमें आते हैं। इस रोग से बच्चाव को परिशित आते हैं। और किस तरहां बच्चों को यह पेशितन जे मिल ले लेती हैं। हम आपको बताएंगे कि क्या है जापानी इंसिपलाइटीज जिसमें इतने बच्चों को काल के काल दिसमा दिया। इंसिपलाइटीज उप जैपानी गुखार एक पतासर दिमादी गुखार है। जो वाइडन संत्रमन्ट की बचर से होता है। एक वाड़ यहां हमारे शरीय के संपर्थ में आता है। फिर यह सी रेक हमारे दिमाद लोड चला जाता है। यह एक खास के सुहें वाइडन से होता है। जो मध्जर यह सूर के द्वारा पैलते हैं। यह यू के रहे कि गंदगी इंसे पिलाइटीज की सबसे बढ़िवजर है। बिमाद में जाते ही यह हमारे सोचने, समझने, देखने और सुनने की शम्ता को प्रभाववश करता है। इंसे पिलाइटीज की शिकार जादा कर एक से चौदा सार की बच्चे और फैसित वर्ष से उपर के लोग होते हैं। यह वाइरस सिर् छूले से नहीं थालता। तो नारा मुने आपको बताया कि यह विमारी क्या है। इसके साथ यह वितार है कि इस विमारी का प्रभो साम की तीन मुन्ये सबचे जाए होता रहा है। पैस पावल पदके दोरे आने लगती है। तीज भुखार आता है। व्यक्ती यती संबेदरशिल हो जाता है। कुछ समय कि बाद भंका शिकार होने लगता है। और फिर उसे पागल पंके दोरे आने रखते हैं। यह बिमारी इतनी घादागे कि जिसे अपने चपेट में ले लेती हैं। संभव है कि इस शक्स को लगवा मारना और कोमा तकी सिती तक में पहुंचा सकती है। अब बात करते हैं इसके बचाद के उपाए की। इसके बचाद के जो भी उपाए हैं इसे आप ध्यान से सुनें और जरूर इस बात का खयात रखें। बच्चों का सबय से ठीका करन कराए और साफ सफाई से रहें। कंदे पानी के संपड़ में आने से बचें। बच्चरों से बच्चाद घरों के आस पास पानी ना जमा होने दे। बारिश के मौसम में बच्चों को बेहतर खान पान दे और बाहर के खानों से फरहेज करे। इस खबर में हमने आपको बताया कि आखिर क्या है जापानी इंसे फलाइटीज के लिए को अब और अधिक प्रभावी बनाये जाएगा। गुरपु नियूस से एक विशेस बातचीत के दौरान SSP शलम माथुर ने बताया कि टीम को प्रभावी बनाने के लिए हर सरकिल से एक वीक के लिए एक सिपाही की डूटी पुलिस लाइन में लगाई जाएगी जो भी करमचारी की डूटी लगाई जाएगी उसके कामों की समीख्छा कर उन्हें पुरस्कृत भी किया जाएगा। इस संदर्भ में SSP शलम माथुर ने बताया जो है एक वार्टी टीम का जो है एक नया प्रावुट जारी किया गया है जिसके अंदर एक वीक के लिए हर सरकंग से एक-एक सिपाही पुलिस लाइन के अंदर आएगे और इस दौरान जो भी करमचारी रहेंगे इस लाइन में उनकों गारी और जो भी हलमेडेंडा करेंगे और ये एक निक का रहेगा ये गाड़ी और एक युवार्टी जो है कंट्रोलिंग के अंदर हो रहेगी और कभी किसी गारें से इनका यूज हो लाइन ओडर या अन्ने जगें तो इनको यूज किया जाएगे साथी साथ जो भी करमचारी आएंगे वह अपनी बीट कुस्तिका का प्रावी दिया गया है ताकि जब वह आएं और अधिकारियों नमारा बीट कुस्तिका की समीक्षा की जाएगी जिसके बीट कुस्तिका अच्छी रहेगी उसको में प्रस्क्रिप्ट किया जाएगा साथी साथ जो सिपाई आएगे उनके जो ऑफिस जाने से पहले चलिए जल्दी जल्दी नजर डाल लेते हैं आज के प्रमुक हैड्लाइन्स पर जीडिये द्वारा कराये जा रहा है विकास कारियों की मंडला युक्त अनील कुमार ने की समीच्छा कारियों में तेजी लाने के दिये निर्देश सरकार की महत्वकांची योजना दस्तक लगाएगी जेई और एईस पर लगा जिलादिकारी ने कहा योजना का शुभारम करने आ सकते हैं मुक्यमंत्री थाना परिसर में पूलिस द्वारा पकड़े गए वाहनों के जमावडे का होगा निस्तारण स्स्पी शलम माथूर ने सभी थाना ध्यक्छों को दिये निर्देश मंडला युक्त अनील कुमार की अध्यक्छता में संपन हुई गीडा की बैठक दिये आवश्यक दिशार निर्देश दस सूत्री मांगों को लेकर डिपलोमा फार्मसिस्ट एस्चोसियेशन के सदस्यों ने सियमो कार्याले के बाहर दिया धरना नगर्निगम के सभागार में दस्तक योजना के अंतरगत आयोजित हुई कारेशाला साब सभाई पर दिया गया जोर क्विक रिस्पॉंस टीम को बनाय जाएगा प्रभावी SSP शलम माथूर ने दी जानकारी गोरकपुर न्यूज की विशेश कवरे दिग विजयनाथ PG कॉलेज के मनो विज्ञान विभाग द्वारा एडवान्स इन हेल्थ एंड वेल बिइंग रिसोर्स विशेख दो दिवसी राश्टी संगोस्टी का हुआ समापन पांच सूत्री मांगों को लेकर पुर्वान्चल बैंक के करमचारियों और अधिकारियों ने किया एक दिवशी कारे बहिसकार गोरकपुर विश्विद्याले के वाड़ीच संकाय द्वारा दो दिवसी राश्टी संगोस्ठी का हुआ शुभारंब उत्तर प्रदेश की बोर्ड परिच्छा की लगभग 90,000 उत्तर पुस्तिकाओं के मुल्यांकन का कार्ज नहरू इंटर कॉलेज में हुआ पूरा नहीं माने नीजी करण के विरोध में प्रदर्शन कर रहे है विद्दुत कर्मी कहा ये जनता की लडाई है प्रदर्शन के छटवे दिन उत्रे सड़क पर राज आमंतरर महिला हौकी प्रतियोगिता के समी फाइनल में लखनव हास्टल ने यूको बैंक सहारनपुर को पांच एक से और सीमा सुरच्छा बल ने स्पोर्ट्स कॉलेज को एक सून से हरा कर फाइनल में पहुची और ट्राइंगल सिरीज टी ट्वन्टी क्रिकेट के पहले मैच में नैपाल एने नासा केस टैलेंट को 26 रनों से हराया हम चाहे कितने भी बड़े हो जाएं कुछ तौफे हम कभी नहीं बूलते जैसे घर आई नन ही खुशी के लिए दादा दादी का दुलार दिवाली पर मिठाई के डब्बे में चुपा मम्मी के लिए पापा का प्यार वो दिल से पूछा गया एक सवाल और उसके जवाब की तयारी में शुब आरंब का अशिर्वाद एश्परा 76 सालों से परंपरा विश्वास की गोरकपूर न्यूज के तरफ से एक विशेश ओफर एश्परा के शोरूम जाईए और जितने भार का शोना आप खरी देंगे उतना ही चान्दी मुफ्त पाईए अपने आपको गोरकपूर न्यूज का दर्सत बताईए और इस विशेश ओफर का लाव उठाईए ब्रेक के बाद आपका फिर से इस बुलेटन में स्वागत है चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ दिग्विजनाथ पीजी कॉलेज के मनु विज्ञान विभाग द्वारा एडवांस इन हेल्थ एंड वेल बिंग रिसोर्च विशेश पर दो दिवसी राष्टी संगोस्थी का सुमवार को समापन हो गया इस औसर पर बतावर मुख्य अतिती के रूप में डॉक्टर रामजीलाल सिर्वास्तो, डॉक्टर शुष्मा पांडे, डॉक्टर मीना कोहली, डॉक्टर एस्बी सिंग, डॉक्टर एस्बी सिंग, विवेक कुमार शाही सहित कई गणमान लोग मौजूद रहें इस औसर पर अतितियों का स्वागत अंग वस्त्र और स्मृति चिन भेट करके किया गया, जिसके बाद सेमिनार में शामिल सिक्षकों ने अपने अनभों को सबके बीच साजा किया राश्टी संगोष्टी के समापन औसर पर वक्ताओं ने सम्मंधित विशय पर अपने विचार रखे अब दिख करता हूँ इस दो दिख सी नाटे संगोष्टी समिनार दूर दिख चला, इस क्रोविक में वेल कास सवयागी तो सवसे जाता है एवगोष्टी आपस 113 शारी से सिक्षाओं गी एक्पे रेजिशन रेजिशन सारे, वो दिख में वो कि साथ समय भी आथा वाले दिन हम लोंके में कुछ अच्छी टेपर पढ़े पर ला टेक्टिकाल सेशन, भूसरा टेक्टिकल सेशन, आज का भी तुस दूस सेशन चला हमाले लिए वो अच्छी टेपर समपोरों के उसमें पढ़े, आपी अच्छी है, आप जिता मेरा सेमिनार में सब्धी उस्ते कि लगंपसाने सप्षी के पुछ लिए एक वाली लेक्ट्र अपलाने कोमें, आपके सेशन, जो सेशन, वीक कारें सक्छी पाने, पत्यचे पाले जो लेक्ट्र होगा, डाकर वाईडी सिंसर का, डाकर वाईडी सिंसर में जो बदाया, कि हम 100 अस्थी चिंता भूकर रहे हैं लेकिन परियावलर की जिन्ता की नहीं में उचेल है, काट नी है. क्योंकि हमारा जो है, स्वाथ तिर्फ एक किसी एक factor से decided नहीं है. उसमें कई सारे factor हैं, जैसे उस्वाथ का ऐसाइको-सोसल माडल है. और ये biological, psychological and social factors हैं ये bilaterally ये गूसरे से correlated हैं ये गूसरे को प्रभाविक करते हैं यानि हमारी biology हमारी biology से प्रभाविक है और social environment factors काम की असर है इन्पे environmental factors का रूल है तो करिके तयम मनें environment के पज़ा उना परेगा सची उना परेगा इसके बाद मुट क्या खुक्ति मौब रहे हैं फुरी ग्रेश्ट के सब्सक्राइटा जो लेक्शर हुआ उस लेक्शर पे बहुत साइब बातिक बताईए जिसमें एक फैल्म के जो टेपिनीशन है एल्पी टेपिनीशन में जिसमें हम साइट वाजिकल, मेंटल, फिजिकल, स सारे गंदीक कंपोनेंट को हम एक साथ रखते हैं इसकी बात की मुटने साथ मीमों ते ये बताया कि आजका तो दौर है इस दौर में हमों जाबातर जो बजार की चीज़े अविलबल में हैं उनसे पुछी खरेटरी की पुछिस कर रहे हैं बजार के हम दिर बता पारी पढ पुर्वांचल बैंक ऑफ एसोसियेशन के बैनर तले तारा मंडल इस्थित पुर्वांचल बैंक कर्मियों ने सोमवार को अपनी पाँच सूत्री मांगों को लेकर कार बहिशकार कर धरना किया धरने के दोरान बैंक करमचारियों ने अपनी मांग को लेकर जमके नारिबाजियां भी की बैंक कर्मियों ने धरने के माध्यम से पैंसन समानता लागू करने, मृतक आश्रित निउप किये जाने, दैनिक मजदूरों का नीमती करण करने, पदोनती नीती एवं भक्तों का समानता किये जाने और ग्रामीड बैंकों के नीजी करण को समात किये जाने की मांकी है एयारार भी ये जिन्दाबाद परवांचार से लिशन परवांचार मेंकाफिकर से लिशन परवांचार से सोग्यासंन पुर्णाबाद करो बेंसे शिवडा लाहू करो बनकंपा के अधार सो दिस्की परदान करो गुरपुनियों से बात करते हुए एशोसियेशन के महामंतरी सुरेश चन सिर्वास्तो ने कहा अच्छान के देश में हैं आप यहां पर देख सकते हैं जो हमारी मांगे है वो ग्राइड बैंकों में पेंशन की सुथा लागू किया जाए। दूसरा अंकंपा के आधार पे मुट्टक का सुच्टों को नोकरी प्रदान की जाए। जो हमारे देर्नीक बेतम्होगी के तासी हैं, उनका निमेती करण किया जाए। उन्हें निम्तम मेजूरी का भुक्तान की जाए। उसरी बात प्रद्जर बैंक के समान, कमाम सुधाएं। हमारे यहां नहीं लागू हैं, उसको लागू किया जाए। पर्मोशन पालिसी भी हम प्रफेसर आरे स्यादव, प्रफेसर विजय कृष्ण सिंग और प्रफेसर आउधेस कुमार तीवारी सहितकई सिंग जाए। संगोश्टी के दौरान उपस्तित वक्ताओं ने संबंदित विशय पर प्रकास डाला। स्यन्नलाश तो हिस चलकी में जाए जाए। अच्पूधिट अफच्तित विज्ièrement बार्फेसे यह पंज लुगी हो दो पेजार्य करेस्ट मेल के पूसों हम फे घीम है वह दिपनी है अबन पनी अबन अबने लुगी एक की फ्टोरित sustainability tomorrow In C economies and third are the innovation economies Factor economies, more or less we use our factors in order to do trade We are not efficient just We are trying to be efficient Our initiation paradigm on p rất subscribe That is what we should know The next one Global scenario What we all should know Initially, it was all the first industrial industrialization what happened due to stream power machine power later on then it came the second industrialization second industrial age when we were able to introduce assembly line and third all of you know that it was the IT age and fourth age which is coming up it is internet of the things how revolutionary this internet of the things is just try to imagine मैं ये चश्मा पहना हुआ हो आप उस चेर पे बैठे हुए हो इसकी age क्या है if anybody asks इसकी ये कहा जाए कि ये चेर पीजार बार बैठने के ये आबिल के and this particular information will help you to replace this chair this particular information will help you to price this chair internet of things internet of everything is coming in this era are we preparing our college course to be suitable to compete in that era the kind of skillset are they part of our curriculum the challenge is so next two MIT professors wrote a wonderful book recently the second machine age now see another big challenge initially what people said that machines came to increase our animal power we will see to take a look at the 10th day the entire inter-college into the उत्तर-पुस्तिकाओं के मुल्यांकन का लगभग 90,000 उत्तर-पुस्तिकाओं का मुल्यांकन पूरा हो चुका है बताते चलें कि उत्तर प्रदेश बोल्ड परिक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं का मुल्यांकन 17 मार से शुरू हुआ था जिसे निर्धारित 15 दिनों तक समाप्त करना था इँसलिस 500 सुट्स Σाथ All 的 l बातां थाली मार समें का थे शुर्डा का थमार स्थाएं से भाशा हुआं कि आपके ञाकराइज तक सहस्या है जाली अलौल गुरपु नियूस से बात करते हुए प्रधानाचार नहरू इंटर कॉलेज के डॉक्टर एमपी सिंग तोमर ने बताया प्रारंब से ही अति उफसाद से परिश्यकों ने कापी जाती है और कापी लगभग समति के गगार पर है maior लगवग बेड लुक्ति कापायां आई थी उसमें अतने लिवं कापी भची है जो अतिनी निन में है हमारे क्याल से सवाप्त हो जाई है कितना प्रतिसक्त हो चुका हो एक अब यह बस एक वोटे पांच काफी बची ही रुपी सुझी है यह बोटे पांच मैंने कोई अशुमिद्या नहीं बस यह थोड़े दूर दूर से जो है अब यह बनार्स सप्तर सी किलो मीचर से आते हैं तो संसांधन और सहर का जाम पिसके माते जोटा है और समय का कुछ लोग समय से आते हैं कुछ लोग नहीं आपाते हैं प्रिया एक तरमाइता से समी नकाफी जाटी है सोमार को कारे आले मुख्य अभियंता पुर्वांचल विद्दुत वितरन निगम महद्दीपूर विद्दुत करमचारी संगर समीती के सची उप्रिजेस त्रिपाठी के नेत्रित में छटवे दिन भी हज्जारों की संख्या में विद्दुत करमी नीजी करण के विरोध में अपने सभी संगठनों के पदाधिकारियों और करमचारियों के साथ सड़क पर उतरे और मानव स्रिंखला का निर्मार किया नीजी करण का विरोध करते हुए जोड़दार प्रदर्शन किये सचिव विद्दुत करमचारी संगर समिती ने कहा कि ये जनता की लड़ाई हैं हम जनता के हग के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं मुझत कर दिंखला के लिए जनता की लाई हैं कि आपास्लोग जनता की लिए लाई हैं जो जो आपास्लोग यह? हमाद नच्राव सिंनाब जिनाब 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 जिनाबगा सब्सक्राइब जिपे करो जिन्द बार जिंद बार आपडे बार जिन्द बार गुरपु नियूस से बात करते हुए अध्यक्ष राज करमचारी सयुक्त परिसत गुरपुर के रूपेश कुमार सिर्वास्त और सच्यू विद्दुत करमचारी संघर समिती के बिजेश कुमार त्रिपाठी ने बताया अब देखा जाए लखनों के जितने मंत्री है यहां तक कि बिजली मंत्री का भी बकाया बाकी है और जितना भी वहां के जो विभाग है जितने भवन है जवाहर भवन से लेके इंद्रा भवन और राज तित्करी सब जगह का पैसा बाकी है जो 50 cm है उनका भी पैसा बाकी है यदि सारे पैसों को ही वस्रूप दिया जाए तो और बो रुकिया हो जाएगा तो कहां से आपका घाते में हैं यह शिरिफ कमिस्टरबाजी के चक्कर में बीरोकेट का नहीं तरीके सा हाई टेकनोटिव की ताहट की विभागों को सीधे सिरे बेचना चाहते हैं अन्ना ही पितिवाद मैं अगार करना चाहता हूं सभी जाएगा जिसकी जिमदारी सरकार की होगी पितिवाद कर्मी को निकाला नहीं जाएगा लेकिन फिर भी आपका जो आपका जो आपका जो आपके चैनल दोरा देखा हूं उन्हें ने का कि बीदूत कर्मी को पोई अहित नहीं होगी हम अपने अहित के लिए लड़ रहे हैं हम अपका जो आपके जाएगे जो टोरेंटो दारा किया जा रहा है इसका उधार है उसके लड़ रहे हमारा क्या हमारे इस दार हैंगे फर्चित हैं कर रहे हैं कि हम अंदेखी कर रहे हैं कि वह दोया में जो आपने प्राइबिट को तोड़ा था और हमारी कंपनी बनाएती है इसरकार चार एक होई समय है लेकि वह सकारे भूल जाए वह समनीद आ गया है सभी हमारे जितने संग्ठन है और कमचारी वर्क विभागों के वह भी हमार को बीर बहादूर सिंग स्पोर्ट्स कॉलेज के मैदान पर छेतरी खेल कार्याले गोरकपुर्दवारा आयोजित राज आमंतरन महिला हौकी प्रतियोगिता का पहला सेमी फाइनल मैच लखनव हास्टल और यूको बैंक सहारनपूर के बीच खेला गया जिसमें पर अंतरास्टी हौकी खिलाडी गुलाम सरवर प्रतियोगिता के निर्णायक एनपी गौर्ड निर्णायक लखनव रिशिकुमार खुर्शीद एहमत प्रसिक्षिका हौकी रीजनल स्पोर्ट्स स्टेडियम की शालनी विसुकर्मा सहित अन्नि खिलाडी और हाकी प्रसिक् लाँ तयाम देखें हौकी बुलाउ garlic भुला फायए-और हाहन प्राट का sabemosका हौकी तर उ cynके स Peter Jezero Cup कि इंचे खिलाप गो कि ग्लों बऑने को शॉर्णायक टेए हौकी गुलाओ कि खिला हौकी मुडिता हौकी भीकि नहीं फप्राइघ को व्लाब के उने उनी कि यहां कि भूत hèH 1 बाभी तरह हा राभऴ तरह की अचानदो कि रहना यहाजी हां कि परढ़ी यहां जाज़ है कुल आज़ दो प्रीद कि वहां क्योंको झीले ते जाए खिंट्टी अंतर माधे आरे कि अंधर सभी हो खिंट्टी जैए खिंटा है कि ट्राइप खिंट जा आ एपटा गौआ प्रेगाए प्रेगाए कि अ फॉर्ष प्रेगाए सोब भाज दो कि अवर्छ लेत कैने, चीडिए कर दो तो डड़र्खें ऻूँरे हम डान एेख, लेति छोरे सोनosas में वे Strategy सोन थें लेति का ओारमिए विここ कि अार्छ इस रह Да कि अजस्दीर आवinen दाय हमारण सुमार को सेंटेन ड्यूस डिगरी कॉलेज के मैदान पर ट्राइंगल सीरीज का पहला मैच T20 क्रिकेट मैच नैपाल A और नासा केस टैलेंट के बीच खेला गया पहले बल्लेवाजी करते हुए नैपाल A ने 20 ओवरों में 5 विगेट के नुकसान पर 149 रन बनाए नैपाल A की तरफ से प्रदीप ने सरवाधिक 58 रन की पारी खेली नासा केस टैलेंट की तरफ से नरेंदर आरया ने 4 ओवरों में 20 रन देकर 3 विगेट लिए 140 रनों का पीछा करने उतरी नासा के टैलेंट टीम की पूरी टीम 19 ओवर में 113 रन ही बनाकर आल आउट हो गई नैपाल A की तरफ से वितेंदर प्रकास जैसी विपिन खत्री सागरपन को दो-दो विकेट मिलें खत्री में 19 ऐसे कि तो रहे हमांने है आउट हो अए आउट में 2 योगर में बोड़े बीया पोड़े आउट बागी आउट पल्लस आउटो ही पढ़ी जोड़ागा हाँ चलिए चलने के पहले जली जली नजर डालेते हैं आज के प्रमुक हेंडलाइन्स पर जीडिये द्वारा कराये जा रहा है विकास कारियों की मंडला युक्त अनील कुमार ने की समीच्छा कारियों में तेजी लाने के दिये निर्देश सरकार की महत्वकांची योजना दस्तक लगाएगी जेई और एईस पर लगा जिलादिकारी ने कहा योजना का शुभारम करने आ सकते हैं मुक्यमंत्री थाना परिसर में पूलिस द्वारा पकड़े गए वहनों के जमावडे का होगा निस्तारण सस्पी शलम माथूर ने सभी थाना ध्यक्षों को दिये निर्देश मंडला युक्त अनील कुमार की अध्यक्षता में संपन हुई गीडा की बैठक दिये आवश्यक दिशार निर्देश दस सूत्री मांगों को लेकर डिपलोमा फॉर्मसिस्ट एस्योसियेशन के सदस्यों ने सियमो कार्याले के बाहर दिया धरना नगर्निगम के सभागार में दस्तक योजना के अंतरगत आयोजित हुई कारेशाला साप सफाई पर दिया गया जोर क्विक रिस्पॉंस टीम को बनाय जाएगा प्रभावी एसेसपी शलम माथूर ने दी जानकारी गोरकुर न्यूज की विसेश कवरे दिग विजयनाथ पीजी कॉलेज के मनो विज्ञान विभाग द्वारा एडवांस इन हेल्थ एंड वेल बिइंग रिसोर्स विशेख दो दिवसी राश्टी संगोस्टी का हुआ समापन पांच सूत्री मांगों को लेकर पुर्वांचल बैंक के करमचारियों और अधिकारियों ने किया एक दिवशी कारे बहिसकार गोरपुर विश्वद्याले के वाड़ीच संकाय द्वारा दो दिवसी राश्टी संगोस्ठी का हुआ शुभारम उत्तर प्रदेश की बोर्ड परिच्छा की लगभग 90 हजार उत्तर पुस्तिकाओं के मुल्यांकन का कार नहरू इंटर कॉलेज में हुआ पूरा नहीं माने नीजी करण के विरोध में प्रदर्शन कर रहे है विद्दुत कर्मी कहा ये जनता की लडाई है प्रदर्शन के छटवे दिन पुत्रे सड़क पर राज आमंतरर महिला हौकी प्रतियोगिता के समी फाइनल में लखनौ हास्टल ने यूको बैंक सहारनपुर को पांच एक से और सीमा सुरच्छा बल ने स्पोर्ट्स कॉलेज को एक सून से हरा कर फाइनल में पहुची और ट्राइंगल सिरीज टी ट्वेंटी क्रिकेट के पहले मैच में नैपाल ए ने नासा के इस टैलेंट को 26 रनों से हराया इस बुलिटन में बस इतना ही तो अगले बुलिटन तक के लिए दीजिये हमें इजाजत और देखते रही गुरपुन न्यूज न्यूज बिफोर हेडलाइन नमस्कार